हलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई स्वलिशन्स और यह वीडियो यह सर्वर कॉन्फिगर स्रीज का सेकंड वीडियो है और इस वीडियो हम सेखेंगे यह सर्वर को कॉन्फिगर करना लास वीडियो हमने यह सर्वर का बेजिक कॉन्सप्ट सीखा था कि यह सर्वर का यूज क्या ह कि यह सेमुगस के डानिवां टेज किया हैंonym को कॉन्फिज़ करते हैं इस एलेओ हम यह व्हु पयाना सिकھें गें तो यह हम है जी हम स्थाइफ कारें और यह मसीन ऐसी एंड स्थाइब हम कॉन्फिगर करें गे इस मशीन को एज़ एंड सरूर हम कॉंद करें इस मशिन का IP configuration है 172.18.209.9 सबनेट मास्क है 25.25.25.25.0 और इस मशिन का होस्ट नेम है srv.mysolutions.com तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हम होस्ट नेम चेक कर लेते हैं तो यह हमारा होस्ट नेम है इस मशिन का srv.mysolutions.com और IP configuration हम चेक कर लेते हैं तो देख लिए यहाँ पर इस मशिन का IP configuration है 17.18.209.9 ठाकि यह इस मशिन का IP configuration है इस मशिन का हम एजर यहम सरू कॉन्फिगर कर रहे हैं और यह सभी मशिन यहम क्लाइंट होंगे और यहम सरू को हम FTP सरू के साथ में कॉन्फिगर कर रहे हैं ताकि यह क्लाइंट यहम सरू से FTP सरू के थ्रू पेकेज डाउनलोड कर सकते हैं और अभी मैं FTP सरू के थ्रू इंग क्लाइंट मशिन पर पेकेज डाउनलोड करना चाहता हूं इसलिए मैं यहम सरूर को FTP सरूर के साथ में कॉन्फिगर करूंगा तो सबसे पहले चेक कर लिए कि विएस FTPD का पेकेज आपकी पीसे में इस्टॉल हिया नहीं तो उसके लिए आपको कमांद एक्जूट करना है rpm happen qa grape vsftpd तो देखिए इस मशिन में vsftpd का पेकेज इस्टॉल है अगर आपके मशिन में vsftpd का पेकेज इस्टॉल नहीं है तो सबसे पहले आपको यह पेकेज इस्टॉल करना है और यह पेकेज आपको मिलेगा आपकी आरचल 7 की जो इस्टॉर्शन मीडिया है DVD उसके अ इस्टॉर्शन मीडिया है DVD है उसको insert कीजिए आपकी PC में और उसको अपने सिस्टम में माउंट कर दीजिए यह माउंट हो गया उसके बाद में हमने M&T में माउंट करवाया है CD-ROM DVD को ठीक है और तो M&T में मूग कीजिए LS-L तो देखिए आपको पेकेज देखा एक डाय में store होते हैं तो आप इसमें जाइए package और फिर clear और यहां से आपको command एक्जिट करना rpm-qa vsfdpd तो देखिए पेकेज इस्टॉल होते हैं इस्टॉल करने आपको command एक्जिट करना rpm-ivh vsfdpd तो इस्टॉल हो जाएगा तो यह बता रहा है package vsfdpd is already installed ठीक है तो हमने चेक किया था पहले से package इस्टॉल था अब हम चेक करते हैं rpm-qa space अब उसके बाद से इस्टॉल करते हैं तब यह विए श्टॉल करता है अब इसके बाद से इस्टॉल हो गया है उसके बाद आपको करना है इसके अंदर आपको मूँ करना है और यहां पर आपको डाइट्री करने हैं किसी भी नाम साब डाइट्री कर सकते हैं जैसे मैं क्रेट कर रहा हूं माई सॉल्यूशन्स इसके बाद आपका जो इंश्टॉलेशन मीडिया था डीवीटी डाइट्रीक सेवन का उसका सारा डेटा वह पूरी पूरी यहां पर आपको कॉपी करने हैं माई सुल्यूशन्स के अंदर तो कॉपी करने दा कॉमांड एक्जूट करना है सीपी हाइपन और वी एप इसके बाद मंटी स्टार मंटी में मांट किया इसलिए हम एक तुरू कॉपी करें कांप कोपी करना में लेश वार एक टीपी पब उसके अंदर माई सॉल्यूशन्स को कॉपी वह रहा हैं अंदर में लेशन्स को कॉपी करना है तो चलिए हमारा डीवीडी का डेटा कोपी हो चुका है माई स्लेश वार स्लेश एप्टीपी स्लेश पाप स्लेश माई सॉल्यूशन्स के अंदर क्लियर कीजिए और चेक कर लिए लसाइपन एल तो देखिए पूवी डिवीडी यहां पर कॉपी हो चुकी हैं उसके बाद में चीडी पेकेज और यहां साब को एक पेकेज इस्टोल करना है rpm-ivh create repo तो बतारा है कि create repo package already installed है उसके बाद में यहां पर एक डायटी है रेपोडेटा ठीक हैं जिसमें हर एक पेकेज की इन्फॉर्मेशन होती है इस डायटी में तो अगर आपके बास रेपोडेट अगर आपको आपको अपको योडरेडी created है तो आपको रेपोडेट आपको एक YouTube करना है create repo hyphen v slash bar slash ftp slash bug my solutions slash bug तो चलिए रेपोजेटी क्रिएट हो चुकी है उसके बाद में इसका को क्रिएट करनी है यह हम सरूर की तो उसके लिए हम चले जाते हैं डाटरी सिदी स्लैज एटी सी यम डाटेपोस डाटी इसके अंदर आपको क्रिएट करनी ठीक है बसको यहां पर एक आपको और डी एक फाइल मिलेगी पैकेज किट हाइपन मीडे डाटेपों या तो इस फाइल को रिनेम कर दीजे या फिर इ एक न्यू फाइल क्रिएट करनी है वी ए एम स्पेज सर्वर डॉट रेपों पीछे एक्सेंशन डॉट रेपो होना चाहिए नाम आप कुछ भी देश सकते हैं उसके बाद वी एम सम इस फाइल को एडिट कर रहे हैं इसलिए यहां पर आपको आई प्रेस करनी इंसर्ट मों आपको देना है एप टीपी कोलन 172 डॉट चो भी आपके मेशिन का आई पेटर से हैं यहां सरूर का 8.209.9 प्लेश पग यहां पापको सब्सक्राइब ज्यादर ज्यादर ज्यान रखना है कि अगर पाद प्लेट हो आपका यहां सरूर प्रोपर वर्क नहीं करेगा वह एर और यहां पर वह पाथ लिख दीजिए एप टीपी कोलन 172.18.209.9 तो देखिए आप पर अपन कीजिए डाइटरी माई सॉलेशन्स ठीक है और यहां से यह पाथ आप कोपी कर दीजिए को सब्सक्र fist कोपी कर दीजिए और यहां पर आपको प्रेस्ट कर दीना पशी सब्सक्रीण में इसके बारे जीपीजग इने पर्टु कर करना चाहते हैं जीरो उसके बाद इस फाइल को सेव करने के लिए एसकेप प्रेस कीजिए पर कॉलम डबली क्यूं कॉलन डबली क्यूं कि एसकलेमसन मार्क फाइल से हो चुकी है इसका कंटेंच चेक कर लिजें तो हमारी कॉनपरिकरिस्ट फाल करेट हो चुकी है उसके बाद में आपको कमान्ड एक्जूट करना है वेसे फ्टीपीड के सरीच को स्टार कंहें तो स्ट नेटएक स्याओन में सर्विस स्टार कने करें कमान्ड यूच मार्फ सिस्टम wiz2 फट पी डी क्युक्त तो श्पें स्ट्रीच सब्सक्राइब में वेक्टीफ की एस फ्टीव रनेंग के किसी भी सर्विस का आपको चेक करने के लिए यह कमांड आपको एक्जूट करना है तो उसके बाद में जैसे हम डिट next 6 में या 5 में हम किसी भी service को पर्मानेट ओन करने के लिए हम कमांड यूज करता है तो यहां पर हम बूटाइम ओन करने के लिए कमाद यूज़ करेंगे systemctl space enable space service name Vsftpd.service यह कमाद आपको एक्जुट करना है बूटाइम ओन करने के लिए जैसे प्रिएस ओल्डर वर्जिन में हम यूज़ करते हैं से इसके कांटबीक ठीक है कमाद हम यूज़ परते हैं इसमापको यह कमाद यूज़ करते हैं जिए चीज़ किस्ट पर सर्विस नेम पिर और रॉप ठीक है इसमापको यह यूज़ करना systemctl space enable space service name और सर्विस उसके बाद में यम का जिए नब केश हो क्लीन कर दिए यम क्लीन और ठीक है यह उसके बाद में यम इस्टोर सामवा स्टाफ बाद में इसको पेकेज मिलें देखिए तीन पेकेज इसको मिले हैं और चार डिपेंडेंड़ पेकेज मिले हैं टॉटल साथ पेकेज इसको इस्टोर करने हैं तो यह तीन परेंगा संबा आइपन पाइफन संबा ईपन वाइफन संबाइफन इन वाईफन मोलिल्स और चार परेकेस इसको जो तो टॉटल साथ पेकेज इस्टोल करेगा अभी किरा इस टॉटल डाउनलोड साइज 2.5 MB और इस्टोल साइज 12 MB इस अगर आप ओके हैं तो यस कर दीजे और एंटर प्रेस कर दीजे तो देखिए डाउनलोड किये इसने पेकेज और उसके बाद में आप यह स्टोल कर रहा है ठीक है यह दाउनलोड हो चूका है आप यह इसटोल कर रही है को घृटası किया है तो देखिए पहले इसके इस डिपेंडिन से इस्टोल की और उसके बाद में सांबा के पेकेज इस टोल किया है तो देखिए यह पेकेज इस्टोल हो चुके हैं सामबा के उसके बाद में आप चेक कर लीजिए आर पी एम हाइपन क्यू ए कि ग्रेव सामबा स्टार देख लीजिए सामबा के पेकेज इस्टोल हो चुके हैं तो इस उडियो हमने सिखा कि याम सरूर का क्लाइंट कैसे क्लाइंट क्लाइंड क् कॉन्फिर करना सेचेंगे पसंदा रहे तो लाइक बटन जुरू प्रेस करें और में लेटे स्सूड़ो के अबडेस के लिए आप उरे यूट्यू चैनल पर सबस्क्राइब कर सकते हैं तक्स पर वचिंग सेयार inability इ photograph सेया से जुँ हो ईाय ऑल